देखिए चार नंबर कह रहा है यदि नाइन सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब है तो इस, इसके आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। यानी हम एक ही बार व्यास निकालना तो हमें त्रिज्या ही निकालनी होगी, त्रिज्या निकाल लेंगे और आधार की त्रिज्या निकालने के बाद उसको दो गुना कर देंगे तो आपका व्यास हो जाएगा उसका। ठीक है, तो हम लोग पहले त्रिज्या ही निकालेंगे, व्यास तो बस दो गुना करने से आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो इसकी ऊंचाई दी हुई है नाइन सेंटीमीटर, अब हम लोग त्रिज्या को ही आर मान लेते हैं। ठीक है, त्रिज्या का दो गुना बाद में कर दिया जाएगा। चलिए, ऊंचाई आपकी कितनी दी है, नाइन सेंटीमीटर और आयतन दिया है, तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ, माना शंकु के आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या बराबर में है आर। तो अगर मैं व्यास की बात करूंगा, यानी कि शंकु के आधार का व्यास, शंकु के आधार का व्यास, तो वह कितना हो जाएगा, तो वह टू आर हो जाएगा, त्रिज्या का दो गुना होता है। अच्छा, शंकु की ऊंचाई दी हुई है, शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई दी हुई है एच बराबर में नाइन सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ लिखूंगा, अब शंकु का आयतन भी है तो उसको मैं लिख लेता हूँ। शंकु का आयतन कितना दिया हुआ है जी, अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पे हो जाएगा एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर बराबर में अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो देखो ना, पाई से पाई यहीं पे काट दो सीधे, एक बटा तीन आर तो हमें निकालना पड़ेगा और एच का मान दिया है नाइन सेंटीमीटर बराबर में अड़तालीस सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ तीन से काट देंगे नौ को तीन बार में और इस तीन को भाग में भेज देंगे, तो आर स्क्वायर बराबर में अड़तालीस सेंटीमीटर क्यूब और बटा में तीन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कटेगा, यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर बच जाएगा, तीन से इसको काट देते हैं, सोलह बार में कट जाएगा ना जी। ठीक है, तो यहाँ आर स्क्वायर बराबर में इसे चार सेंटीमीटर का स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं, तो यहाँ से त्रिज्या कितनी हो जाएगी, चार सेंटीमीटर। हमें तो व्यास निकालना था, तो व्यास तो टू आर के बराबर है, तो हम लोग लिखेंगे इसलिए शंकु के आधार का व्यास, आधार का व्यास बराबर में टू आर, यानी कि दो गुना में क्या हो जाएगा आपका चार सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ से आठ सेंटीमीटर इसका व्यास हो जाएगा। समझ गए। क्वेश्चन नंबर।